Hello friends, Welcome to js station, आपका सौगत है आपके अपने चैनल पर Friends, जैसा की हमने अभी तक आपको जितनी भी जानकारी दी है एकदम सही जानकारी दी है और friends, हमने result को लेकर कि जो बात बताई थी वो है एकदम सही जाती हुई दिखाए पड़ रहे है Friends, बात को देखिये अभी एक notice वायरल हो रही है कल हमारे होटसप गुरूप भी चलता है YouTube चैनल के साथ होटसप गुरूप है उस होटसप गुरूप पे हमारे काफी student ने एक notice भेजी और हमको कहा कि सर बताईए कि यह क्या है तो हम जब उस notice को पढ़े हैं बेना समय बरबाद किये हुए तो फ्रेंड्स यह आप देखिए notice फ्रेंड्स जैसे कि आप सब को पता है कि ठीक इसी प्रकार से एक notice आई थी 41.520 में सेम आती आवस्यक सम्मद और इमेल फैक्स वगरा से यह सो भेजा जाता है जो उत्तर प्रदेश पुलिस होती है तो प्रदेश सकारदोरा दिनांक आप देख सकते हैं अक्टूबर यानि 30 अक्टूबर 2019 की बात की गई है फ्रेंड्स सबसे पहली बात तो आप ये ध्यान में रखिए आपकी जो है ये अभी कल की बात तीस अक्टूबर मतलब परसों की बात है परसों ये नोटिस बनाई गई है इस यह नोटिस सही है या गलत है इसके भी से आप थोड़ा सा नीचे की तरब चलके देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर जब जूम आउट करेंगे आप एकदम नीचे जा करके ये देखिए यहाँ पर प्रिंटेड लिखा हुआ है 31-10-2019 इसको जब जूम करेंगे 31-10-2019 इस हिसाब से मुझे को लग रहा है कि ये जो है नोटिस आई है ये सही आई है और सेम ऐसे ही नोटिस 41,520 में आई हुई थी ओफिसर लोग उनी के पास भेज दी जाती है ठीक ऐसे उसमें भी हो था और सीम यही इसमें भी हो रहा है जो लोग भी 41,520 का पेपर दिये हैं सब को मालू होगा कि इस तरह से नोटिस ओफिसर के पास भेज जाती थी ये सी नोटिसें और अफिसिल साइड पर नहीं जाड़ी जाती है ये फ्रेंड्स नोटिस हमारे पास आई है तो हम इसके विसे में चलिए अच्छे से पढ़के बताते हैं आपको फ्रेंड्स आप यहाँ पे देखिए सबसे उपर में देखिए यहाँ पे लिख्या हुए पत्र संख्या आप इसके बाद D.B. Ph. T. 2. 131 2018 सेकंड लिख्या हुआ है सेकंड का मतलब भी है 2018 में सेकंड बैकेंसी बोलो जाता है 9561 को जो यह बैकेंसी है इसको सेकंड बोला जाता है अब यहाँ पे देखिए आप समस्च लिख्या हुए समस्च जोर्णल अपर पुलिस महनेदेशक उत्रपरदेश बिसह क्या है इसमें देखिये आरक्षी नागरिक पुलिस योम आरक्षी पियस्ची पद सीधी भरती अक्टूबर 2018 सीधा सीधा लिख्या है अक्टूबर 2018 और क्या लिख्या इसमें देखिए कि अंतरगत लिखित परिक्षा में सफल अभ्यारतियों की अब लिखों की समिक्षा यों सारीरिक मानक परिक्षन कराये जाने हैं तो DBPST दल के गठन के समद्न में ये फ्रेंड्स जहां पर आपका DBPST कराये जाएगी वहां पर जो community आपकी करायेगी फिजिकल उसके विसे में आपको अधिकारी जो वहां पर रहेंगे कुछ नोडल अधिकारी होते हैं कुछ और तमाम प्रकार के अधिकारी होते हैं भरती बोड को दिखाते हैं अब फ्रेंड्स यहां पे देखिए आप सीधा सीधर किर्पिया आरक्षी नागरिक पुलिस्यों आरक्षी पीस्सी के पदों पर सीधी बरती अक्टूबर 2018 के अंतरगत अभ्यारतियों के अभिलेखों की समिक्षविम सारीरिक मनक प्रेक्षण की करवाही माह नवंबर की बात की जा रहे फ्रेंड्स और हमने आपको जो डेट बताई है लगभग वाह अपडेट की सही होते जा रही है जी एस इस्टेशन एक दम सही रास्ते पे जा रहा है और बहुत जल्द आपको रजल्ट का सामना आपसे हो जाएगा बिलकुल परिसान मत होई यह नोटिस मुझे जहां तक लगती पिछली बार भी आई थी मुझे याद है इसलिए एसा लग रहा है कि यह नोटिस सही है और भाई नवंबर माह यानि उन्होंने आप जैसे क्यों आप सबको पता है कि सुबा ही वो लोग एक पेपर में निकाले थे दो तीन जगा हम भी देखें कि बता रहे हैं कि रजल्ट तो आने में लेट हो रहा है लेकिन दिसंबर के पहले वो रनिंग वज़रा सब कुछ करा लेंगे ऐसा आप लोग कई वीडियो में देख चुके होंगे लेकिन यहाँ पे आप देखिए नमंबर में रजल्ट आएगा फिजिकल तभी त दुम सही जा रहे हैं बिल्कुल परिशान मत होईए नमंबर में ही आपका रजल्ट आएगा आप लोग के पास बिल्कुल टाइम नहीं रनिंग करिए रजल्ट की विसे में बिल्कुल परिशान मत होईए यह बात अभी तक आप देख सकते हैं आगामी माह नमंबर 2019 की बात की जा रहा है νommor just आज कल से स्टांट ہے जैसा कि आप सब को ऊप्ता समझ लिए स्टांट ही हो गया है अब आगे की तरप चलते हैं और देखें हैं इसमें और क्या क्या बाते बताई गहीं हैं इसमें वही सब बातें बताई गहीं हैं जो बातें आप लोग अच्छी तरीके से पहले से ही जानते थे कौन कौन फीजिकल सेंटर पर मौझूद रहेगा यहाँ पर डिप्टी कलेक्टर अध्यक्ष होगे यह बताया गया मजिश्टेट्स के नाम निर्दित कोई डिप्टी कलेक्टर अध्यक्ष होगा और यहाँ पर की मज़ुदी में आपका फिचकल होगा एक नोडल अधिक्यारी होगा जो आप फिचकल में अगर कोई प्राबलम हो जाती है डाकुमेंट बेरिफिकेसर में तो उसी दिन आप उसको कम्प्रेंट करके सब कुछ कर सकते हैं तो फ्रेंड्स बिल्कुल परिशान मत होईए माह को भी चैनल को नए देख रहे हैं सबसे पहले आप चैनल जीए सिटेशन को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको विश्वाज दिलाता हूं जीए सिटेशन आपको आगे रखेगा सबसे आगे रखेगा अभी तक दे गई सारी जनकरियां सही है तो फ्रेंड्स ये नोटि तो फ्रेंड्स बिल्कुल परिशान मत हुए आपका रजल्ट बहुत जल्द आने वाला है तो जो लोग नए हैं बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन दवाईए मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में तब तक लिए नमसकार जैहिंद